सबी तरह की निव लेटिस्ट मुशारा वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल आर इस मीडिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए कुछ बात थी जो उनको भुगाया वाँ पर तफसरा क्या किया जाए देखिए इन पर तफसरा करने के लिए उनकी खूविया गिनाने के लिए लमहात की जरुवत नहीं है बलके पूरी जिन्दगी की जरुवत है पूरी जिन्दगी लग जाएगी उनकी खूविया गिनाने म ये काम सिलसला चलता रहेगा एक मतले से अपनी बाश शुरू करता हूँ कि धूप को आजमा रहा हूँ मैं धूप को आजमा रहा हूँ मैं मौम का घर बना रहा हूँ मैं ये बहुत अच्छा मतला था जिसे आपने संजीद्गी दो सुन लिया मुझे नहीं मालूम है कि इतनी खामोशी सा आपने क्यों सुना बहरा लाब जाने मेरा काम सुनाना है सुना आप बकाम है धूप को आजमा रहा हूं मैं मौम का घर बना रहा हूं वाह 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 उसको लेकर गया था कांधे पर उसको लेकर गया था कांधे पर खुद को दफना के आ रहा हूं वाह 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 वा साहब के बारे में जैसा मुझे मालूम हुआ कि तालीमी सिलसले से भी बड़ा काम है उनका और तालीम के मैदान में भी बड़ा काम हिनों नों किया है तो मैं समझता हूँ कि ये शेर भी मुझे पढ़ना चाहिए कि अंगारों को फूल बनाया जाएगा अंगारों को फूल बनाया जाएगा ये नारा मकबूल बनाया जाएगा और बाद में होगी मंदर मस्जिद की तामिर पहले एक स्कूल बनाया जाएगा बाद में होगी मंदिर मस्जित की तामीर पहले एक स्कूल बनाया जाएगा और यह चार मिस्रे यह भी रईस लशकरिया साहथ की नजर करता हूं इनके हवाले से परता हूं इतना बड़ा इवेंट सजाया इतना बड़ा और भी जाने कितने काम खित्मात अंजाम देते हैं यह इन्सानियत की फिल्ड में तो कोई ऐसे ही नहीं यह सब काम कर सकता ही मामूली काम नहीं है इरादे हो जमा जिनके वही बाजी पलटते हैं मुखालिफ के लिए हर आदमी आधी नहीं होता है इरादे हो जमा जिनके वही बाजी पलटते हैं मुखालिफ के लिए हर आदमी आधी नहीं होता हवेली छोड़ कर कच्चे मका में रहना पड़ता है फक्त चर्खा चलाने से कोई गांदी नहीं होता है वाँ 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 हवेली छोड़कर कच्छे मका में रहना पड़ता है अब अब पेश्क करता हूँ इरादे हो जवाँ जिनके वही बाजी पलटते हैं मुखालिफ के लिए हर आदमी आंधी नहीं होता हवेली छोड़कर कच्छे मका में रहना पड़ता है फक्त चर्खा चलाने से कोई गांधी नहीं होता फक्त चर्खा चलाने से बहुत शुक्रिया फक्त चर्खा चलाने से कोई गांधी नहीं होता वक्त बहुत कंप है एक घजल मैं सुनाना चाहता हूं जे घजल के तिन चार पाश शेयर जो भी याद आजाए और ये घजल इसलिए भी सुनाना चाहता हूं कि ये राहति इंदोरी सहाब को एक तरीके से खिराज क्योंकि ये ये उनकी एक बहुत मशुपर गज़िक घज़़ूँ जिसकी रदीफ थी थोड़ी है जी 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 जाद है इक जा कोई आसमान थोड़ी थो मैं ये गदल सुना रहा हूँ समात फरमाईएगा कि चमन में सबके लिए इहत्माम थोड़ी है चमन में सबके लिए सबके लिए इहत्माम थोड़ी है तेरा निजाम खुदा का निजाम थोड़ी है वाह चमन में सबके लिए इहत्माम थोड़ी है तेरा निजाम खुदा का निजाम थोड़ी है और अब यहां से जुड़ जाएए इरशाद इस गजल में कि वो जूट बोल रहा है तो बोलने दो उसे दुकांदार है कोई इमाम थोड़ी है वो जूट बोल रहा है तो बोलने दो से दुकानदार है कोई इमाम थोड़ी है दुकानदार है कोई इमाम थोड़ी है वाँ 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 जो तुम कहो वही लिखूं जो तुम कहो बोलूं जो तुम कहो वही लिखूं जो तुम कहो बोलूं मेरा मिज़ाज तुम्हारा गुलाम थोड़ी वाँ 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 जो तुम कहो वही लिखूँ जो तुम कहो बोलू मेरा मिज़ाज तुम्हारा गुलाम थोड़ी है अरे महले वाले तुझे डर के कर रहे हैं सलाम महले वाले तुझे डर के कर रहे हैं सलाम किसी के दिल में तराय है तरहम तोली वाह